Hello friends, cooking with Shabnam kitchen में स्वागत है आपका। आज हम बनाएंगे साबूदाना का खीर, बहुत ही खास ट्रिक से, जो कि ना ही चिपकेगा और ना ही जलेगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हम लिए हैं हाफ कटोरी साबूदाना, मीडियम साइज का साबूदाना लिए हैं, देखिए, जिसका कि खिचड़ी भी बनता है। तो सबसे पहले हम इसे 2-3 पानी से धो लेंगे, जिससे इसका जो एक्स्ट्रा पाउडर रहता है वो निकल जाएगा, नहीं तो इसमें रह जाता है, जिससे हमारा खीर जो नीचे बैठ जाता है उसी के कारण से। तो इसे एक बड़ा बर्तन में हम ले लिए हैं और इसमें डाले पानी। देखिए पानी का कलर किस तरह का हो गया है। तो इसे अब हम पानी फेंक देते हैं और 2-3 पानी से धो लेते हैं। तो देखिए 3 पानी से धोने के बाद हमारा जो है साबूदाना वो साफ़ हो गया है। तो इसका पानी हम निकाल दिए और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस थोड़ा सा डालेंगे। देखिए जितना से हमारा साबूदाना जो है वो भींग जाए। और इसे हम 10 मिनट के लिए भिगो के रख देते हैं। साबूदाना हमारा फूल गया है, देखिए इसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं है। और इधर हम दूध उबलने के लिए रख दिए थे, दूध में उबाल आ गया है। दूध का क्वांटिटी है 1 लीटर। तो इसमें अब हम ये साबूदाना, भिगोया हुआ साबूदाना डाल देते हैं। कभी भी आप कच्चे दूध में साबूदाना को नहीं डालिएगा, दूध जब तक उबाल नहीं आएगा तब तक नहीं डालना है। तो इसे हम थोड़े थोड़े देर पर चलाते रहेंगे, अगर नहीं चलाएंगे तो नीचे से जल सकता है। तो साबूदाना हमारा पक गया है और इतना ही गाढ़ा भी हम रखेंगे, ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे, चिपका भी नहीं है। आप इसे बिना भिगोए भी बना सकते हैं, बस बिना भिगोए बनाइएगा तो वो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और थोड़ा सा नीचे चिपकेगा भी। तो अब हम इसमें डाल देते हैं चीनी।
और इसे हम 2 मिनट तक कुक कर लेते हैं, जिससे हमारा चीनी गल जाएगा। तो देखिए हमारा साबूदाना बनके तैयार हो गया है, कितना बड़ा बड़ा बना है। और अब हम डाल देते हैं थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स और इसे मिक्स कर देते हैं। 2 मिनट हो गया है, तो चीनी भी हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। तो गैस अब हम बंद कर देते हैं और इसके ऊपर हम थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स फिर से डाल देते हैं। और ये देखिए हमारा यम्मी यम्मी साबूदाना का खीर बनके तैयार हो गया है।